नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने ही YouTube channel for your success में। घटना चक्र करंट अफेयर मैगजीन के अप्रैल 2024 के संस्करण के टॉप इंपॉर्टेंट 100 एमसीक्यूज के वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। इस वीडियो में हम जो पॉइंट्स कवर करने वाले हैं वो रहेंगे हमारे अंतर्राष्ट्रीय परिदृश्य, राष्ट्रीय परिदृश्य, खेल जगत, पुरस्कार एवं सम्मान, आर्थिक परिदृश्य, संयुक्त युद्ध अभ्यास, नियुक्तियां, चर्चित पुस्तकें, उनके लेखक, महत्वपूर्ण दिवस, उनकी थीम्स, योजना, चर्चित व्यक्तित्व, विज्ञान प्रौद्योगिकी, ऐप और पोर्टल। इससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लें, जिससे जब भी हमारा अगला वीडियो अपलोड होगा उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं अप्रैल 2024 घटना चक्र करंट अफेयर मैगजीन के टॉप इंपॉर्टेंट 100 एमसीक्यूज का वीडियो। आप ये अपना आंसर साथ साथ में गैस करते चल सकते हैं। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में दादा साहब फाल्के पुरस्कार 2024 के तहत सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार किसे मिला है? Best film award under Dada Saheb Phalke award 2024। Answer right है option A, movie Jawan film को यहाँ पे दिया गया है सर्वश्रेष्ठ फिल्म का अवार्ड दादा साहब फाल्के पुरस्कार 2024 के तहत। Dada Saheb Phalke international film festival awards Mumbai में आयोजित किए गए थे और सर्वश्रेष्ठ फिल्म रही यहाँ पर फिल्म जवान। नेक्स्ट, भारत के सबसे लंबे केबल ब्रिज सुदर्शन सेतु का उद्घाटन कहाँ पर किया गया है? Sudarshan Setu, India longest cable stayed bridge. Screen पर आप फोटो देख सकते हैं इस ब्रिज की। आंसर राइट है ऑप्शन डी, गुजरात। फरवरी 2024 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ओखा मुख्य भूमि को बेट द्वारका से जोड़ने वाले देश के सबसे लंबे चार लेन वाले केबल ब्रिज सुदर्शन सेतु का उद्घाटन किया है। इस पुल के दोनों ओर श्रीमद् भागवत गीता से श्लोक और भगवान श्री कृष्ण की तस्वीरों को उकेरा गया है। नेक्स्ट, भारत की सबसे बड़ी रक्षा उपकरण प्रदर्शनी कहां पर हुई है हाल ही में? India's largest defence equipment exhibition कहां पर इसका आयोजन किया गया था? आंसर राइट रहेगा यहाँ पर ऑप्शन बी, महाराष्ट्र। भारत की सबसे बड़ी रक्षा उपकरण प्रदर्शनी महाराष्ट्र के पुणे के पास मोसी में अंतर्राष्ट्रीय प्रदर्शनी और कन्वेंशन सेंटर में इसका आयोजन किया गया था। इसका आयोजन महाराष्ट्र सरकार के उद्योग विभाग द्वारा किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन का 119वां सदस्य देश कौन सा बना है? इंटरनेशनल सोलर अलायंस का 119वां सदस्य देश, 119 मेंबर कौन बना है इसका? आंसर राइट है ऑप्शन डी, माल्टा।
फरवरी 20 फरवरी 2024 को माल्टा अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन में शामिल होने वाला एक सौ सदस्य देश बन गया है। माल्टा के विदेश मंत्रालय के स्थायी सचिव क्रिस्टोफर कटजार ने आईएसए फ्रेमवर्क समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। आईएसए यानी कि इंटरनेशनल सोलर अलायंस। इसका मुख्यालय भारत के गुरुग्राम हरियाणा में है और वर्तमान में इसके अध्यक्ष हैं अजय माथुर। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में भारत की सबसे लंबी परिवहन सुरंग टी फिफ्टी का उद्घाटन कहां पर किया गया है? India's longest transport tunnel T fifty, इसका उद्घाटन किया गया है। राइट आंसर है ऑप्शन ए, जम्मू कश्मीर में। भारतीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उधमपुर श्रीनगर बारामूला रेल लिंक पर भारत की सबसे लंबी रेलवे सुरंग का उद्घाटन किया है। जम्मू कश्मीर में बारह पॉइंट सतहत्तर किलोमीटर लंबी सुरंग टी फिफ्टी के नाम से जानी जाती है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में आयोजित किए गए नौवें रायसीना डायलॉग में किस देश के प्रधानमंत्री मुख्य अतिथि रहे थे? नौवें Raisina dialogue, ninth Raisina dialogue के मुख्य अतिथि किस देश के प्रधानमंत्री थे? आंसर राइट है ऑप्शन सी, ग्रीस, ग्रीस के प्रधानमंत्री। नई दिल्ली में नौवें रायसीना डायलॉग के में हेलेनिक गणराज्य ग्रीस के प्रधानमंत्री किरियाकोस मित्सोताकिस मुख्य अतिथि बने थे। रायसीना डायलॉग 2024 की थीम रखी गई थी चतुरंगा संघर्ष प्रतियोगिता सहयोग निर्माण करना। अगला क्वेश्चन है, अट्ठावनवें ज्ञानपीठ पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? 58 ज्ञानपीठ अवार्ड किसे दिया गया है? ये संयुक्त रूप से दिया गया है। राइट आंसर इसका ऑप्शन डी हो जाएगा, जहां पर जगत गुरु रामभद्राचार्य और गीतकार गुलजार दोनों को यहां पर संयुक्त रूप से अट्ठावनवां ज्ञानपीठ पुरस्कार इनको दिया गया है। इंपॉर्टेंट फैक्ट देखते हैं, जगत गुरु रामभद्राचार्य को संस्कृत में और जाने माने शायर गुलजार को उर्दू के लिए अट्ठावनवां ज्ञानपीठ पुरस्कार प्रदान किया गया है। जगतगुरु रामभद्राचार्य और गुलजार का चयन ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त उड़िया लेखिका प्रतिभा राय की अध्यक्षता वाली एक समिति ने किया है। तो संयुक्त रूप से दिया गया है अट्ठावनवां ज्ञानपीठ पुरस्कार जगतगुरु रामभद्राचार्य को संस्कृत भाषा के लिए और शायर गुलजार को उर्दू भाषा के लिए। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में बाफ्टा पुरस्कार 2024 में सर्वश्रेष्ठ फिल्म का अवार्ड किसे मिला है? सर्वश्रेष्ठ फिल्म का अवार्ड ये दिया गया है। राइट आंसर है यहाँ पर option number B, Oppenheimer. Oppenheimer movie को यहाँ पर दिया गया है बाफ्टा अवार्ड्स के अंदर सर्वश्रेष्ठ फिल्म का अवार्ड। इंपॉर्टेंट फैक्ट देखते हैं, सतहत्तरवें British Academy of Film and Television Arts BAFTA awards 2024, जो कि सिनेमाई उत्कृष्टता का एक उत्सव है, जो लंदन के रॉयल फेस्टिवल हॉल में आयोजित किया गया था। बाफ्टा पुरस्कार 2024 में सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार ओपेनहाइमर मूवी को मिला है।
नेक्स्ट, हाल ही में उच्चतम न्यायालय ने चुनावी बॉन्ड योजना को किस अनुच्छेद के तहत असंवैधानिक घोषित किया है? कौन से संविधान के अनुच्छेद के अनुसार चुनावी बॉन्ड, इलेक्ट्रॉल बॉन्ड योजना को यहाँ पर असंवैधानिक घोषित किया गया है सुप्रीम कोर्ट के द्वारा? आंसर राइट है option C, option C right हो जाएगा यहाँ पर, अनुच्छेद उन्नीस एक, आर्टिकल नाइनटीन वन ए के अनुसार इसको असंवैधानिक घोषित किया गया है। हाल ही में सुप्रीम कोर्ट ने राजनीतिक दलों को गुमनाम फंडिंग की आलोचना करते हुए सर्वसम्मति से चुनावी बॉन्ड योजना को रद्द कर दिया है। इस फैसले को नेतृत्व मुख्य न्यायाधीश डी वाई चंद्रचूड़ ने किया था। सुप्रीम कोर्ट ने चुनावी बॉन्ड योजना के तहत राजनीतिक दलों को गुमनाम कॉरपोरेट योगदान के लिए कहा कि यह सूचना के अधिकार का उल्लंघन है। नेक्स्ट क्वेश्चन, केंद्र सरकार के द्वारा किसे भारत रत्न से सम्मानित करने की घोषणा की गई है? भारत रत्न, आंसर राइट यहाँ पर ऑप्शन डी हो जाएगा, यहाँ पर उपयुक्त सभी हो जाएंगे, जिसके अंदर P V Narasimha Rao, Chaudhary Charan Singh, M S Swaminathan, इसके अलावा कुल पांच व्यक्तियों को यहाँ पर चयन किया गया है भारत रत्न के लिए। इंपॉर्टेंट फैक्ट देखते हैं। हाल ही में केंद्र सरकार ने पूर्व प्रधानमंत्री पी वी नरसिम्हा राव, पूर्व प्रधानमंत्री चौधरी चरण सिंह, हरित क्रांति के जनक M S Swaminathan, L K Advani व कर्पूरी ठाकुर को भारत रत्न देने की घोषणा की है, कुल पांच को। नेक्स्ट, हाल ही में ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल के भ्रष्टाचार अवधारणा सूचकांक 2023 में भारत को क्या स्थान मिला है? भ्रष्टाचार अवधारणा सूचकांक, करप, करप्शन परसेप्शन इंडेक्स सीपीआई, इसमें भारत का स्थान रहा है, ऑप्शन ए राइट हो जाएगा, तिरानवा स्थान भारत का, नाइन्टी थर्ड। ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल के भ्रष्टाचार धारणा सूचकांक 2023 में भारत कुल स्कोर उनतालीस के साथ 180 देशों में भारत तिरानवे स्थान पर रहा है भारत, जबकि वर्ष 2022 में भारत 40 के स्कोर के साथ पिचासीवें स्थान पर था। पहले स्थान पर डेनमार्क है। सबसे भ्रष्ट देशों की सूची में सबसे ऊपर जो अगर देखा जाए तो सोमालिया है। नेक्स्ट, हाल ही में रामसर स्थलों की सूची में शामिल अंक समुद्र पक्षी रिजर्व कहाँ स्थित है? रामसर साइट्स में हाल ही में अंक समुद्र पक्षी रिजर्व को यहाँ पर शामिल किया गया है। ये किस राज्य से संबंधित है? आंसर राइट है ऑप्शन बी, कर्नाटका। केंद्रीय पर्यावरण वन जलवायु परिवर्तन मंत्री भूपेंद्र यादव के द्वारा पांच और नए वेटलैंड्स को नामित करके रामसर साइट की संख्या, जो कि अंतर्राष्ट्रीय महत्व के वेटलैंड्स हैं, इनकी संख्या को अब पचहत्तर से बढ़ाकर अस्सी कर दिया, यानी वर्तमान में अब अस्सी रामसर साइट हो चुकी हैं। इनमें से तीन स्थल हाल ही में अंक समुद्र पक्षी संरक्षण रिजर्व, अघनाशिनी मुहाना और मगदी केरे संरक्षण रिजर्व, जो तीनों की कर्नाटक में स्थित है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में झारखंड के नए मुख्यमंत्री कौन बने हैं? झारखंड के नए चीफ मिनिस्टर बने हैं, राइट आंसर है ऑप्शन बी चंपई सोरेन। झारखंड के मुख्यमंत्री चंपई सोरेन को नियुक्त किया गया है। ईडी की टीम ने हाल ही में सीएम हेमंत सोरेन को सात घंटे की लंबी पूछताछ के बाद सीएम हेमंत सोरेन को गिरफ्तार कर लिया था और उन्होंने अपने पद से इस्तीफा दे दिया। इसके बाद चंपई सोरेन बने हैं झारखंड के नए मुख्यमंत्री। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में वर्ष 2023 में जापान को पछाड़कर विश्व का शीर्ष वाहन निर्यातक देश कौन सा बना है? वर्ल्ड टॉप एक्सपोर्टर कौन बना है कार देखा देखा जाए तो इसमें जो राइट आंसर इसमें है निकल के आ रहा है वो ऑप्शन बी हो जाएगा, चीन। जापान ऑटोमोबाइल्स मैन्युफैक्चरर्स एसोसिएशन ने 31 जनवरी 2024 को एक अपनी वार्षिक वाहन आंकड़े की रिपोर्ट जारी की है, जिसमें चीन 2023 में जापान को पछाड़कर विश्व का सबसे बड़ा वाहन निर्यातक देश बना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में उत्तर भारत का पहला मानव डीएनए बैंक कहाँ स्थापित किया जाएगा? मानव DNA bank, first human DNA bank उत्तर भारत का। आंसर राइट है ऑप्शन ए BHU। उत्तर भारत का पहला मानव डीएनए बैंक बनारस हिंदू विश्वविद्यालय यानी बीएचयू में स्थापित किया जा रहा है। बीएचयू के जंतु विज्ञान विभाग के ज्ञानेश्वर लैब में ऑटोमेटेड डीएनए एक्सट्रैक्टर मशीन स्थापित की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पचहत्तरवें गणतंत्र दिवस परेड 2024 में राज्य श्रेणी में सर्वश्रेष्ठ झांकी का अवार्ड किसे मिला था? आंसर राइट है ऑप्शन डी, ओडिशा की झांकी को यहाँ मिला है पहला स्थान। रक्षा राज्य मंत्री अजय भट्ट ने सर्वश्रेष्ठ मार्चिंग दल और झांकी के लिए पुरस्कार प्रदान किए। पचहत्तरवें गणतंत्र दिवस परेड 2024 में राज्य श्रेणी में सर्वश्रेष्ठ झांकी ओडिशा की दी गई है, जिसकी थीम रही थी विकसित भारत में महिला सशक्तिकरण का पुरस्कार मिला है। फ्रांस के राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रो भारत के गणतंत्र दिवस समारोह 2024 के मुख्य अतिथि थे। नेक्स्ट, हाल ही में आयोजित किए गए खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2023 में सर्वाधिक पदक किसने जीते हैं? किस राज्य ने जीते हैं सर्वाधिक पदक? आंसर राइट है option C Maharashtra. Khelo India youth games में सर्वाधिक पदक जीते हैं महाराष्ट्र ने, जो कि कुल एक सौ अट्ठावन पदक हैं, जिसमें सत्तावन गोल्ड हैं, अड़तालीस सिल्वर मेडल हैं और तिरपन ब्रॉन्ज मेडल, कुल एक सौ अट्ठावन मेडल के साथ पहले स्थान पर है। खेलो इंडिया यूथ गेम्स का छठा संस्करण तमिलनाडु के चेन्नई में हाल ही में संपन्न हुआ है, जो कि 2024 में इसका आयोजन किया गया था। संस्करण 2023 का था। महाराष्ट्र कुल एक सौ अट्ठावन पदकों के साथ चौथी बार इन खेलों में पहले स्थान पर रहा है। नेक्स्ट, भारत का प्रथम आईआईटी सैटेलाइट कैंपस कहाँ विकसित हो रहा है? प्रथम IIT satellite campus, answer right है यहाँ पर ऑप्शन डी उज्जैन।
भारत का पहला शोध आधारित आईआईटी सैटेलाइट कैंपस मध्य प्रदेश के उज्जैन में स्थापित किया जाएगा। ये भारत में अपनी तरह का अनोखा संस्थान होगा। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं मोहन यादव। नेक्स्ट, हाल ही में विष्णु सरवनन विष्णु सरवनन ने किस खेल में भारत के लिए पहला ओलंपिक कोटा हासिल किया है? विष्णु सरवनन, स्क्रीन पर फोटो देख सकते हैं आप। राइट आंसर है यहाँ पर ऑप्शन सी हो जाएगा राइट, नौकायन, sailing. Tokyo Olympian Vishnu Saravanan ने ऑस्ट्रेलिया में I L C A seven पुरुष विश्व चैंपियनशिप 2024 में भारत का पहला कोटा प्राप्त किया है। इन्होंने 2020 टोक्यो ओलंपिक में भी भारत का प्रतिनिधित्व किया था। विष्णु सरवनन जो कि एक तैराक हैं। नेक्स्ट, भारतीय वायुसेना का वायु शक्ति 2024 अभ्यास का आयोजन कहां पर किया गया था? वायु शक्ति 2024 आंसर राइट है यहाँ पर राजस्थान के धोरों में किया गया था, राजस्थान में। भारतीय वायुसेना ने राजस्थान के जैसलमेर जिले के पोखरण में वायु शक्ति 2024 का महत्वपूर्ण अभ्यास का आयोजन किया था। युद्धाभ्यास पर ध्यान केंद्रित करते हुए अपनी हवाई लड़ाई और परिचालन क्षमताओं का प्रदर्शन किया गया था। राजस्थान के जैसलमेर जिले के पोखरण में इस अभ्यास का आयोजन किया गया था, वायु शक्ति 2024। अगला क्वेश्चन है, विश्व वेटलैंड दिवस 2024 का अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया था? International conference of world wetland day 2024, इसका आयोजन कहाँ पर किया गया था? तो जो राइट आंसर इसका है ऑप्शन डी राइट हो जाएगा, इंदौर। फरवरी 24 में मध्य प्रदेश के इंदौर की रामसर साइट सिरपुर तालाब पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन का आयोजन किया गया था, सिरपुर तालाब पर। 2 फरवरी 1971 को आर्द्र भूमि पर ईरान के रामसर में अंतर्राष्ट्रीय समझौते को अपनाने के उपलक्ष्य में प्रतिवर्ष 2 फरवरी को विश्व वेटलैंड दिवस के रूप में मनाया जाता है। थीम इसकी रखी गई 2024 के लिए वेटलैंड एंड ह्यूमन वेलबींग, इसकी थीम रखी गई है। वेटलैंड डे मनाया जाता है 2 फरवरी को। नेक्स्ट, वर्ष 2024 पेरिस ओलंपिक के लिए किस भारतीय को मसाल वाहक के रूप में चुना गया है? टॉर्च बियरर, मसाल वाहक। आंसर राइट है ऑप्शन ए, अभिनव बिंद्रा। भारत के लिए गोल्ड मेडलिस्ट हैं अभिनव बिंद्रा। ओलंपिक खेलों में भारत के लिए पहले व्यक्तिगत स्वर्ण पदक विजेता अभिनव बिंद्रा को 26 जुलाई से 11 अगस्त 2024 तक आयोजित होने वाले पेरिस ओलंपिक के लिए मसाल वाहक के रूप में उनको चुना गया है, टॉर्च बीरर। बिंद्रा ने 2008 में बीजिंग ओलंपिक में पुरुषों की 10 मीटर एयर राइफल में भारत को गोल्ड मेडल दिलवाया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के यूपीआई भुगतान को स्वीकार करने वाला पहला यूरोपीय देश कौन सा बना है? जो भारत की यूपीआई प्रणाली को अपनाने वाला। आंसर राइट है यहाँ पर ऑप्शन बी, फ्रांस। भारत के यूपीआई प्रणाली यानी कि यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस उपयोगकर्ता अब पेरिस में भी एफिल टावर के लिए टिकट खरीद सकते हैं, जिसे फ्रांस भारत के भारत से डिजिटल भुगतान स्वीकार करने वाला पहला यूरोपीय देश बना है। इसके लिए National Payments Corporation of India NPCI International Payments ने वर्ष 2022 में फ्रांसीसी कंपनी लायरा के साथ एक समझौता ज्ञापन किया था। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में न्यायमूर्ति ऋतु बाहरी न्यायमूर्ति ऋतु बाहरी किस उच्चतम न्यायालय उच्च न्यायालय की पहली महिला मुख्य न्यायाधीश बनी? किस हाईकोर्ट की पहली महिला न्यायाधीश बनी है न्यायमूर्ति ऋतु बाहरी? राइट आंसर है यहाँ पर ऑप्शन डी, उत्तराखंड उच्च न्यायालय। न्यायमूर्ति ऋतु बाहरी उत्तराखंड उच्च न्यायालय की पहली महिला मुख्य न्यायाधीश के रूप में शपथ ली उन्होंने। राज्यपाल सेवानिवृत्त लेफ्टिनेंट जनरल गुरमीत सिंह ने उन्हें शपथ दिलवाई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जारी अंतरिम बजट 2024-25 के अनुसार भारतीय सहायता प्राप्त करने वाला शीर्ष देश कौन सा है? आंसर राइट है ऑप्शन बी, भूटान। भारत सरकार ने वित्तीय वर्ष 2024-25 के लिए विदेशी सरकारों को अनुदान और ऋण के रूप में पाँच हज़ार छह सौ सड़सठ करोड़ रुपए की अनुमानित राशि आवंटित की है। केंद्रीय बजट दस्तावेजों के अनुसार भूटान भारत सरकार से अनुदान और ऋण प्राप्त करता देशों में पहले स्थान पर है भूटान। नेक्स्ट, हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा तालाबीरा थर्मल पावर प्रोजेक्ट की आधारशिला कहां पर रखी गई है? तालाबीरा थर्मल पावर प्रोजेक्ट, इसके यहाँ पर फाउंडेशन स्टोन कहाँ पर रखा गया है, यानी कि आधारशिला कहाँ रखी गई है? वो जो राइट आंसर है ऑप्शन सी हो जाएगा, उड़ीसा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उड़ीसा के संबलपुर में उड़ीसा के संबलपुर में Neyveli Lignite Corporation India Limited के 2400 मेगावाट के super critical thermal power plant Talabira की आधारशिला रखी है। तालाबीरा थर्मल पावर परियोजना सत्ताईस हजार करोड़ से अधिक की लागत से निर्मित होगी उड़ीसा में के संबलपुर में। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय नौसेना में शामिल किया गया पहला सर्वेक्षण पोत कौन सा है? इंडियन नेवी के अंदर कमीशन होने वाला पहला सर्वे वेसल कौन है, उसका नाम क्या है? Right answer option D, INS Sandhayak. INS Sandhayak पहला सर्वेक्षण जहाज है। नौसेना डॉकयार्ड विशाखापत्तनम आंध्र प्रदेश में आयोजित समारोह में रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह की उपस्थिति में भारतीय नौसेना में इसको शामिल किया गया। आईएनएस संधायक भारतीय नौसेना के प्रमुख है वर्तमान में admiral R Hari Kumar. Okay, next question है, हाल ही में ब्लाइंड पुरुषों की राष्ट्रीय दृष्टिबाधित टी ट्वेंटी प्रतियोगिता नागेश ट्रॉफी किस राज्य ने जीती है? जो कि दृष्टिबाधित प्रतियोगिता है, राष्ट्रीय स्तर पर खेली जाती है ब्लाइंड पुरुषों के लिए। आंसर राइट है यहाँ पर ऑप्शन सी, कर्नाटका।
कर्नाटका ने महाराष्ट्र के नागपुर में आयोजित फाइनल में आंध्र प्रदेश को नौ विकेट से हराकर पुरुषों की राष्ट्रीय दृष्टिबाधित टी ट्वेंटी क्रिकेट टूर्नामेंट दो हज़ार तेईस चौबीस नागेश ट्रॉफी को जीत लिया है। <clears throat> नेक्स्ट, हाल ही में अंतरिक्ष में सर्वाधिक समय आठ सौ अठहत्तर दिन और बारह घंटे बिताने का नया रिकॉर्ड किस अंतरिक्ष यात्री ने बनाया है? आठ सौ अठहत्तर दिन और बारह घंटे। आंसर राइट है option B, Oleg Kononenko. Oleg Kononenko इनका नाम है। रूस की अंतरिक्ष एजेंसी रोस्कोमोस ने बताया है कि रूसी अंतरिक्ष यात्री ओलेग कोनोनेंको ने अंतरिक्ष में सबसे अधिक समय बिताने का विश्व रिकॉर्ड तोड़ दिया है। उनसठ वर्षीय ने अंतरिक्ष में आठ सौ अठहत्तर दिन और बारह घंटे से अधिक समय बिताया है। ओलेग कोनोनेंको रूसी अंतरिक्ष यात्री हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भारत ऊर्जा सप्ताह का उद्घाटन कहां पर किया है? इंडिया एनर्जी वीक का उद्घाटन कहां पर किया था? इसका उधर उद्घाटन किया गया था गोवा में। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने गोवा में दूसरे भारत ऊर्जा सप्ताह का उद्घाटन किया जो 9 फरवरी तक आयोजित किया गया था। स्टार्टअप को प्रोत्साहित करना, उनको बढ़ावा देना, उन्हें ऊर्जा मूल्य श्रृंखला में एकीकृत करना भारत ऊर्जा सप्ताह 2024 का मुख्य फोकस रहा था। गोवा में आयोजित किया गया था दूसरा भारत ऊर्जा सप्ताह। नेक्स्ट क्वेश्चन, कामाख्या कॉरिडोर परियोजना की आधारशिला कहाँ रखी गई है? कामाख्या कॉरिडोर प्रोजेक्ट, इसकी आधारशिला कहाँ रखी गई है? इसकी आधारशिला रखी गई है, राइट आंसर ऑप्शन डी है, असम, असम राज्य में। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने असम में चार सौ अट्ठानवे करोड़ रुपए की महत्वाकांक्षी कामाख्या कॉरिडोर परियोजना की आधारशिला रखी है। पीएम डिवाइन योजना के तहत कामाख्या एक्सप्रेस कॉरिडोर परियोजना के पूरा होने के बाद शक्तिपीठ कामाख्या मंदिर पूरे पूर्वोत्तर भारत में पर्यटन का द्वार बन जाएगा। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का पहला तांबे से बना राष्ट्रपिता महात्मा गांधी को समर्पित बापू टावर कहाँ स्थापित किया गया है? बापू टावर जो कि तांबे से बना है। आंसर राइट है ऑप्शन बी, पटना। राष्ट्रपिता महात्मा गांधी को समर्पित भारत का पहला सबसे बड़ा तांबे से बना बापू टावर बिहार के पटना में बनकर तैयार हो गया है। बापू टावर टावर पटना के गर्दनी बाग में स्थित है। इस टावर की ऊंचाई 120 फीट है और ये तांबे से बना है। नेक्स्ट, हाल ही में डीआरडीओ ने किस high speed expendable aerial target का परीक्षण किया है? High speed expendable aerial target का परीक्षण किया है। राइट आंसर है ऑप्शन सी, अभ्यास नामक। रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन यानी कि डीआरडीओ ने हाल ही में high speed expendable aerial target, जिसे हीट नाम दिया गया है, इसका अभ्यास जिसका नाम है अभ्यास है, इसका इंटीग्रेटेड टेस्ट रेंज चांदीपुर में परीक्षण किया गया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन, सीमा सड़क संगठन बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशंस ने किस अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर बाड़ लगाने की परियोजना प्रारंभ की है? कौन सी अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर बाड़ लगाने की परियोजना स्टार्ट की है बीआरओ के द्वारा? राइट आंसर है ऑप्शन ए, भारत और म्यांमार अंतर्राष्ट्रीय सीमा। सीमा सड़क संगठन बीआरओ बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन ने हाल ही में भारत म्यांमार सीमा पर बाड़ लगाने का काम किया है, जिसकी शुरुआत मणिपुर में 10 किलोमीटर की दूरी से हो रही है। गृह मंत्रालय द्वारा 1700 किलोमीटर की बाड़ लगाने की योजना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के पहले डिजिटल राष्ट्रीय संग्रहालय की आधारशिला कहाँ रखी गई है? भारत की पहली डिजिटल राष्ट्रीय संग्रहालय की आधारशिला ये रखी गई है, ऑप्शन बी राइट है, हैदराबाद में। केंद्रीय संस्कृति मंत्री जी किशन रेड्डी ने तेलंगाना के हैदराबाद के सलारगंज संग्रहालय में देश के पहले डिजिटल राष्ट्रीय संग्रहालय की आधारशिला रखी है। भारतीय पुरातत्व संरक्षण इस संग्रहालय की स्थापना कर रहा है, तेलंगाना के हैदराबाद के सलारगंज संग्रहालय में। नेक्स्ट, WHO ने हाल ही में ग्लोबल कैंसर बर्डन रिपोर्ट जारी की है, जिसके अनुसार 2022 में कौन से कैंसर सर्वाधिक मामले दर्ज किए गए हैं? कौन से कैंसर के सर्वाधिक मामले दर्ज किए गए 2022 में? आंसर राइट है ऑप्शन ए, फेफड़ों का कैंसर यानी लंग कैंसर। विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की cancer agency international agency for research on cancer ने रिपोर्ट जारी की है, जिसके अनुसार वर्ष 2022 में सर्वाधिक कैंसर के मामले जो आए सामने वो फेफड़ों के कैंसर के आए थे। दूसरे स्थान पर महिला स्तन कैंसर, ब्रेस्ट कैंसर कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नाम समान नागरिक संहिता विधेयक पारित करने वाला राज्य कौन बना है? समान नागरिक संहिता, यूनिफॉर्म सिविल कोड बिल यहाँ कौन लेके आया है? आंसर राइट है यहाँ पर ऑप्शन ए, उत्तराखंड। उत्तराखंड विधानसभा ने वर्ष 2022 के विधानसभा चुनावों के दौरान भाजपा द्वारा किए गए एक प्रमुख वादे को पूर्ण करते हुए ऐतिहासिक समान नागरिक संहिता उत्तराखंड 2024 विधेयक को पारित किया है। उत्तराखंड के मुख्यमंत्री कौन है वर्तमान में? पुष्कर सिंह धामी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की पहली hyper velocity expansion tunnel Jigarthanda S two का विकास किस आईआईटी ने किया है? जिगर थंडा, राइट आंसर है ऑप्शन यहाँ पर आईआईटी कानपुर। आईआईटी कानपुर ने भारत की पहली 24 मीटर लंबी hyper velocity expansion tunnel Jigarthanda का परीक्षण किया है। नेक्स्ट, फीफा फुटबॉल विश्व कप 2026 के लिए भारत में क्वालिफायर मैच कहां पर होगा? क्वालिफायर मैच कहां पर होगा? राइट आंसर है option B, Hyderabad. Telangana football association इतिहास में पहली बार अपनी धरती पर शीर्ष स्तरीय अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉल मैच का आयोजन करेगा। फीफा फुटबॉल विश्व कप के लिए क्वालिफायर मैच हैदराबाद के मैच 6 जून 2026 को होना है, जो कि कुवैत और भारत के बीच खेला जाएगा 6 जून 2026 को।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी की रिपोर्ट के अनुसार विश्व में नवीकरणीय ऊर्जा क्षमता में शीर्ष देश कौन सा है? नवीकरणीय ऊर्जा ऊर्जा क्षमता यानी रिन्यूएबल एनर्जी कैपेसिटी जिसे कहते हैं। राइट आंसर है ऑप्शन ए, चीन। अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी की हालिया नवीकरणीय ऊर्जा 2023 रिपोर्ट के अनुसार वर्ष 2023 में वैश्विक वार्षिक नवीकरणीय क्षमता वृद्धि 50% से बढ़कर लगभग 510 गीगावाट हो गई है। यह लगातार बाईसों वर्ष है जब नवीकरणीय क्षमता वृद्धि ने एक नया रिकॉर्ड बनाया है। सबसे बड़ी वृद्धि चीन में है, 360 गीगावाट से अधिक की हुई है। तो पहले स्थान पर है यहाँ पर चीन नवीकरणीय ऊर्जा में। नेक्स्ट, सातवां हिंद महासागर सम्मेलन का आयोजन कहाँ पर किया गया है? सेवंथ इंडियन ओशियन कॉन्फ्रेंस का आयोजन कहाँ पर किया गया है? इसका आयोजन किया गया है ऑस्ट्रेलिया में। फरवरी 24 में विदेश मंत्री डॉक्टर सुब्रमण्यम जयशंकर ने ऑस्ट्रेलिया के पर्थ में दो दिवसीय सातवें हिंद महासागर सम्मेलन का उद्घाटन सत्र को संबोधित किया। थीम इसकी रखी गई थी एक स्थित और सतत हिंद महासागर की ओर, ये इसकी थीम रखी गई थी। तो ऑस्ट्रेलिया में आयोजन किया गया था सातवें हिंद महासागर सम्मेलन का। नेक्स्ट, हाल ही में केंद्र सरकार ने मोबाइल स्वास्थ्य पहल किलकारी और मोबाइल अकादमी कहाँ प्रारंभ की है? आंसर राइट है ऑप्शन डी राइट हो जाएगा, जिसके अंदर महाराष्ट्र और गुजरात दोनों जगह संयुक्त रूप से इसका आयोजन किया गया था। केंद्रीय स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्री प्रोफेसर एसपी सिंह बघेल और डॉक्टर भारतीय प्रवीण पवार ने गुजरात और महाराष्ट्र में स्थानीय सामग्री के लाभार्थियों के लिए एक मोबाइल स्वास्थ्य पहल किलकारी कार्यक्रम और मोबाइल अकादमी को लॉन्च किया था, गुजरात और महाराष्ट्र दोनों ही राज्यों में। नेक्स्ट, हाल ही में क्रिकेट के तीनों फॉर्मेट टी ट्वेंटी, ओडीआई और टेस्ट मैच तीनों में ही टॉप पर पहुंचने वाले क्रिकेट इतिहास के पहले गेंदबाज कौन बने हैं? आंसर राइट है ऑप्शन डी जसप्रीत बुमराह, जो कि भारतीय तेज गेंदबाज हैं। जसप्रीत बुमराह ने इंग्लैंड पर अपनी टीम की 106 रन की जीत के दौरान मात्र इकहत्तर रनों पर 9 विकेट लेते हुए जबरदस्त प्रदर्शन किया। आईसीसी के द्वारा हाल ही में नवीनतम आईसीसी पुरुष टेस्ट गेंदबाज रैंकिंग में भारतीय तेज गेंदबाज जसप्रीत बुमराह ने पहली बार टेस्ट गेंदबाजी रैंकिंग में शीर्ष स्थान हासिल किया है। नेक्स्ट, हाल ही में अयोध्या में राम मंदिर के दर्शन करने वाले पहले विदेशी नेता कौन बने हैं? First foreign leader to visit Ayodhya. Answer right है ऑप्शन बी बिमान प्रसाद। फिजी के उप प्रधानमंत्री हैं बिमान प्रसाद, अयोध्या में राम मंदिर के दर्शन करने वाले पहले विदेशी नेता बने हैं। श्री रामलला का मंदिर फिजी और भारत के संबंधों को मजबूत करेगा। प्राण प्रतिष्ठा इस मंदिर की 22 जनवरी 2024 को की गई थी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में विश्व दलहन दिवस कब मनाया गया है? वर्ल्ड पल्स डे ये कब मनाया गया? दलहन दिवस ये मनाया गया है 10 फरवरी को। प्रतिवर्ष विश्व दलहन दिवस 10 फरवरी को मनाया जाता है। दो हज़ार चौबीस में विश्व दलहन दिवस की थीम रखी गई थी दालें, पौष्टिक मिट्टी और लोग, यानी कि pulses nourishing soil and people. राष्ट्रीय दलहन दिवस पहली बार कब मनाया गया था? 2016 में मनाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय कृमि मुक्ति दिवस कब मनाया गया है? नेशनल डिवर्मिंग डे ये मनाया जाता है प्रतिवर्ष 10 फरवरी को मनाया गया है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट देख लेते हैं पहले। प्रतिवर्ष राष्ट्रीय कृमि मुक्ति दिवस 10 फरवरी को मनाया जाता है। 2024 में राष्ट्रीय कृमि मुक्ति दिवस की थीम रखी गई है eliminate S T H, invest in a healthier future for children. Next, W H O Nelson Mandela पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? W H O Nelson Mandela award ये दिया गया है निमहांस इंस्टीट्यूट को दिया गया, निमहांस हॉस्पिटल को। राष्ट्रीय मानसिक स्वास्थ्य और तंत्रिका विज्ञान संस्थान निमहांस की पचासवीं वर्षगांठ पर स्वास्थ्य संवर्धन के लिए विश्व स्वास्थ्य संगठन के द्वारा डब्ल्यू एच ओ के द्वारा 2024 नेल्सन मंडेला पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। निमहांस मानसिक स्वास्थ्य और तंत्रिका विज्ञान में सबसे आगे रहा है। नेक्स्ट, सारथी पहल का शुभारंभ किस मंत्रालय ने किया है? सारथी पहल इसका शुभारंभ किया गया है, राइट आंसर है ऑप्शन ए, कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय ने सारथी पहल की शुभारंभ किया है। केंद्रीय कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय ने नई दिल्ली में प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के अंतर्गत लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम, कृषि रक्षक पोर्टल, हेल्पलाइन और सारथी पहल का शुभारंभ किया गया था। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में महासागरों और वायुमंडल का अध्ययन करने के लिए पेस मिशन किस अंतरिक्ष एजेंसी ने लॉन्च किया? पेस मिशन जो कि ओशियन और वायुमंडल जो दोनों का यहाँ पर अध्ययन करने के लिए लॉन्च किया गया था पेस मिशन, इसको लॉन्च किया है यूएसए की अंतरिक्ष एजेंसी नासा के द्वारा इस मिशन को लॉन्च किया गया था। नासा ने स्पेसएक्स फॉल्कन 9 रॉकेट से महासागरों का विशाल स्तर और पृथ्वी के वायुमंडल का जटिल वायु जलवायु परिवर्तन को समझने के लिए प्लैंकटन एरोसोल क्लाउड महासागर पारिस्थितिकी तंत्र यानी कि पेस मिशन लॉन्च किया है। नेक्स्ट, स्विट्जरलैंड के जंग फ्राउ जोक के मशहूर आइस पैलेस आई पैलेस में किसकी स्मारक पट्टिका लगाई गई है? किस खिलाड़ी की भारत के? आंसर राइट है ऑप्शन सी, भारतीय Olympic gold medallist Neeraj Chopra.
भारत के लिए ओलंपिक स्वर्ण पदक विजेता और विश्व चैंपियन भाला फेंक एथलीट नीरज चोपड़ा को स्विट्जरलैंड के स्विट्जरलैंड में जंग फ्राउजोक में मशहूर आइस पैलेस में उनकी पट्टिका लगाकर सम्मानित किया गया। वह रोजर फेडरर महान गोल्फर हैं और उसके अलावा गोल्फर रॉरी मैकलरॉय जैसे सितारों के साथ शामिल हो गए हैं, जिनकी वहाँ पर पट्टिकाएं लगाई जा चुकी थी। अगला क्वेश्चन है, बांग्लादेश में आयोजित किए गए सैफ अंडर 19 महिला फुटबॉल चैंपियनशिप के विजेता कौन है? सैफ अंडर 19 महिला फुटबॉल चैंपियनशिप के विजेता कौन है? आंसर राइट है ऑप्शन यहाँ पर संयुक्त रूप से भारत और बांग्लादेश यहाँ पर चैंपियन रहे हैं। बांग्लादेश के ढाका में स्टेडियम में चार देशों की सैफ अंडर 19 महिला फुटबॉल चैंपियनशिप में भारत और बांग्लादेश संयुक्त रूप से विजेता यहाँ पर रहे हैं। हाल ही में पुरुषों की अंडर 19 एक दिवसीय वर्ल्ड कप का विजेता कौन सी टीम बनी है? Under 19 world cup, answer right है ऑप्शन ए ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया ने दक्षिण अफ्रीका के बिनोनी के विलोमूर पार्क में पुरुषों की अंडर 19 एक दिवसीय वर्ल्ड कप में भारत को उन्यासी रनों से हरा दिया। भारत की कप्तानी उदय सहारन ने की थी, जबकि ऑस्ट्रेलिया के कप्तान ह्यू बिबगेन ने की थी। अंडर 19 के विजेता बनी है ऑस्ट्रेलिया टीम, और जबकि इससे पहले 2023 में नवंबर में आयोजित किए गए पुरुष एक दिवसीय वर्ल्ड कप की विजेता भी ऑस्ट्रेलिया रही थी और भारत को फाइनल में उन्होंने हराया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, केरल सरकार ने केपीपी नाम्बियर पुरस्कार 2024 से किसे सम्मानित किया है? केपीपी नाम्बियर अवार्ड ये दिया गया है एस सोमनाथ को, इसरो के चीफ हैं। भारत में अंतरिक्ष अन्वेषण और प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में नवाचार और नेतृत्व के लिए इसरो के चीफ एस सोमनाथ को institute of electrical and electronics engineers Kerala अनुभाग ने प्रतिष्ठित केपीपी नाम्बियर अवार्ड दिया है एस सोमनाथ इसरो चीफ को। Okay, next question, Maharshi Dayanand Saraswati की 200वीं जयंती हाल ही में मनाई गई है 2024 में, और इनका जन्म कहाँ पर हुआ था महर्षि दयानंद सरस्वती का? आंसर राइट है यहाँ पर ऑप्शन डी गुजरात। 12 फरवरी 2024 को महर्षि दयानंद सरस्वती की 200वीं जयंती मनाई गई थी, जिनका जन्म 12 फरवरी 1824 को टंकारा गुजरात में इनका जन्म हुआ था। उन्होंने भारतीय आध्यात्मिकता और सामाजिक सुधार में अपना योगदान दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में चर्चा में रहा अलास्का पॉक्स का संबंध किससे है? अलास्का पॉक्स इसका संबंध है विषाणु, ऑप्शन बी राइट है, वायरस है एक अलास्का पॉक्स। अलास्का के स्वास्थ्य अधिकारी द्वारा खोजी गई वायरल बीमारी अलास्का पॉक्स के पहले घातक मामले की यहाँ पर पुष्टि की गई है। आप स्क्रीन पर देख सकते हैं इस वायरस को। नेक्स्ट, प्रधानमंत्री सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना के तहत कितनी यूनिट बिजली मुफ्त उपलब्ध होगी? प्रधानमंत्री सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना, इसके अनुसार 300 यूनिट प्रति माह मुफ्त दी जाएगी बिजली। इंपॉर्टेंट फैक्ट देते हैं, पीएम नरेंद्र मोदी ने पचहत्तर हजार करोड़ रुपए से अधिक निवेश से एक करोड़ घरों को प्रति माह 300 यूनिट मुफ्त बिजली उपलब्ध कराने के लिए प्रधानमंत्री सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना प्रारंभ करने की घोषणा की है। इसके साथ ही प्रधानमंत्री ने संशोधित और सौर छत योजना का नाम बदलकर पीएम सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना कर दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में वैश्विक जैव विविधता फ्रेमवर्क कोष की पहली बैठक कहाँ हुई है? ग्लोबल बायोडायवर्सिटी फ्रेमवर्क फंड, इसकी पहली बैठक का आयोजन कहाँ पर किया गया था? इसका बैठक का आयोजन किया गया था वॉशिंगटन डीसी में। वैश्विक जैव विविधता फ्रेमवर्क कोष की पहली परिषद बैठक वॉशिंगटन डीसी संयुक्त राज्य अमेरिका में हुई थी। इसे 2022 में कनाडा में वैंकूवर में वैश्विक पर्यावरण सुविधा जीईएफ ग्लोबल एनवायरनमेंट जो की सातवीं असेंबली में कुनमिंग मॉन्ट्रियल वैश्विक जैव विविधता फ्रेमवर्क के कार्यान्वयन के लिए बनाया गया था। तो हमको याद रखना है यहाँ पर वैश्विक जैव विविधता फ्रेमवर्क कोष की पहली परिषद की बैठक वॉशिंगटन डीसी में आयोजित की गई थी। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है, कृषि वानिकी पर ग्रो रिपोर्ट का अनावरण किसने किया है? कृषि वानिकी के ऊपर ग्रो रिपोर्ट, इसका अनावरण किया गया है नीति आयोग के द्वारा। भारत सरकार के प्रमुख थिंक टैंक नीति आयोग के सदस्य प्रोफेसर रमेश चंद ने कृषि वानिकी के साथ बंजर भूमि की हरियाली और पुनर्स्थापना ग्रो रिपोर्ट को पोर्टल को लॉन्च किया है। वर्तमान में कृषि वानिकी भारत के कुल भौगोलिक क्षेत्र का 8.65 प्रतिशत है, लगभग 28.42 मिलियन हेक्टेयर को कवर करती है। नीति आयोग जिसका अध्यक्ष प्रधानमंत्री होते हैं और उसके सीईओ कौन है वर्तमान में, इसका आंसर अगर आपको पता है तो इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में जाके अपना देना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में यूएई की वर्ल्ड गवर्नमेंट समिट 2024 में नौवें गवर्नमेंट टेक पुरस्कार से किसे सम्मानित किया है? नाइन्थ गवर्नमेंट टेक अवार्ड किसे दिया गया है? ये दिया गया है भारत को। भारत ने सरकारी सेवाओं में कृत्रिम बुद्धिमत्ता यानी एआई के क्षेत्र में उल्लेखनीय कार्य के लिए वर्ल्ड गवर्नमेंट समिट 2024 में प्रतिष्ठित नौवां गवर्नमेंट टेक पुरस्कार हासिल किया है। संयुक्त अरब अमीरात की सरकार द्वारा स्थापित यह वार्षिक पुरस्कार रचनात्मक और नई खोजों के लिए दुनिया भर की सरकारों, संगठनों और केंद्रों को दिया जाता है। अगला क्वेश्चन, असम ने हाल ही में किसे आधिकारिक राज्य फल के रूप में नामित किया है? ऑफिशियल फ्रूट यहाँ पर घोषित किया गया है गवर्नमेंट ऑफ असम के द्वारा, किसे किया गया है? राइट आंसर है ऑप्शन ए, काजी नेमू। काजी नेमू जो कि एक फ्रूट है।
असम सरकार ने आधिकारिक तौर पर काजी नेमू, एक साइट्रस लेमन की एक किस्म को राज्य फल घोषित किया है। साइट्रस लेमन, काजी नेमू अपने रसीले सुगंधित स्वभाव और अत्यधिक पोषण मूल्य के लिए जाना जाता है। काजी नेमू को 2019 में जीआई टैग भी मिल चुका है। नेक्स्ट, छत्तीसवें राष्ट्रीय पुस्तक मेला का आयोजन कहाँ पर किया गया है? Thirty six national book fair, इसका आयोजन कहाँ पर किया गया है? इसका आयोजन किया गया है हैदराबाद में। तेलंगाना के हैदराबाद का एनटीआर स्टेडियम स्टेडियम ने राष्ट्रीय पुस्तक मेले के छत्तीसवें संस्करण की मेजबानी की है। हैदराबाद बुक फेयर सोसाइटी द्वारा आयोजित यह कार्यक्रम 9 फरवरी को शुरू हुआ और 19 फरवरी तक चला है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में भारत सरकार ने किस नदी के प्रबंधन के लिए एडीबी एशियन डेवलपमेंट बैंक से 200 मिलियन डॉलर के ऋण समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? कौन सी नदी के लिए? आंसर राइट है ऑप्शन ए, ब्रह्मपुत्र नदी। एशियाई विकास बैंक और भारत सरकार असम राज्य में स्थित ब्रह्मपुत्र नदी के 650 किलोमीटर लंबे मुख्य प्रवाह के साथ बाढ़ और नदी तट कटाव जोखिम प्रबंधन उपायों को मजबूत करने के लिए 200 मिलियन डॉलर का ऋण प्रदान करने पर सहमत हुए हैं। ओके, अगला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष आईएमएफ के अनुसार विश्व की तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था का खिताब किसने जीता है? World world's third largest economy कौन बनी है? आंसर राइट है ऑप्शन बी, जर्मनी। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष यानी इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड ने के वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक के अनुसार जापान पिछले साल सकल घरेलू उत्पाद के आधार पर चौथे स्थान पर आ गया है जापान। वहीं जर्मनी अब तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बनकर आया है। पहले स्थान पर संयुक्त राज्य अमेरिका है, दूसरे स्थान पर चीन है, तीसरे स्थान पर जर्मनी है, चौथे स्थान पर जापान और पांचवें स्थान पर भारतीय अर्थव्यवस्था है। नेक्स्ट, हाल ही में संयुक्त राज्य राष्ट्र सामाजिक विकास आयोग के बासठवें सत्र की अध्यक्षता किस देश ने की है? United Nation Social Development Commission, इसके बासठवें सत्र की अध्यक्षता की गई है भारत के द्वारा। ऑप्शन सी राइट है, भारत। फरवरी 24 तक भारत की स्थायी प्रतिनिधि रुचिरा कंबोज ने सामाजिक विकास मामलों पर अंतर्राष्ट्रीय सहयोग पर सामाजिक विकास आयोग के बासठवें सत्र की अध्यक्षता की है। वर्ष 2025 में सामाजिक विकास आयोग के तिरसठवें सत्र की अध्यक्षता पोलैंड करेगा। बासठवें सत्र की अध्यक्षता भारत के द्वारा की गई थी 2023 में, चौबीस में, सॉरी। नेक्स्ट, किस देश ने सतह से समुद्र तक मार करने वाली एक नई मिसाइल पदासुरी सिक्स का परीक्षण किया है? पदासुरी सिक्स, उस देश का नाम है ऑप्शन बी, उत्तर कोरिया, नॉर्थ कोरिया। उत्तर कोरिया के राष्ट्रपति हैं किम जोंग उन, जिन्होंने की सतह से समुद्र में मार करने वाली नई मिसाइल पदासुरी सिक्स के परीक्षण का निरीक्षण किया और पश्चिम समुद्र सीमा के पास कड़ी सुरक्षा का इसमें आदेश भी दिया गया था। यह इस साल उत्तर कोरिया का पांचवां क्रूज मिसाइल परीक्षण है। नेक्स्ट, हाल ही में एलिट 500 टेस्ट विकेट क्लब में शामिल होने वाले दूसरे भारतीय गेंदबाज कौन बने हैं? Elite 500 test wicket club, test के अंदर जो 500 विकेट लेते हैं उनका क्लब है, उसमें दूसरे भारतीय शामिल हुए हैं, उनका नाम है रविचंद्र अश्विन। रविचंद्र अश्विन ने टेस्ट मैचों में 500 विकेट लेने वाले दूसरे भारतीय गेंदबाज बनकर इतिहास में अपना नाम दर्ज करा लिया है। वहीं अश्विन ने अनिल कुंबले को पछाड़कर सबसे तेज 500 विकेट लेने का भारतीय भी बन गए हैं। Next, the economics intelligence unit के अनुसार लोकतंत्र सूचकांक 2023 में भारत को कौन सा स्थान मिला है? EIU। आंसर राइट है ऑप्शन बी, भारत को इकतालीसवां स्थान मिला, फोर्टी फर्स्ट रैंक भारत को मिली है डेमोक्रेसी इंडेक्स के अंदर। हाल ही में जारी इकोनॉमिक्स इंटेलिजेंस यूनिट के द्वारा लोकतंत्र सूचकांक वर्ष 2023 में वैश्विक स्तर पर लोकतंत्र के रुझानों पर प्रकाश डाला गया, जिसमें नॉर्वे पहले स्थान पर है, जबकि यहाँ पर सबसे नीचे उत्तर कोरिया है, उसके बाद म्यांमार, अफगानिस्तान है। सबसे नीचे उत्तर कोरिया है यहाँ पर डेमोक्रेसी इंडेक्स में, और सबसे ऊपर नॉर्वे, भारत का स्थान है इकतालीसवां। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में मुख्यमंत्री विश्वकर्मा पेंशन योजना किस राज्य ने प्रारंभ की है? Chief minister Vishwakarma pension scheme, इसको लॉन्च किया गया है राजस्थान सरकार के द्वारा। राजस्थान में मजदूरों और रेहड़ी वाले वालों के कल्याण की दिशा में एक महत्वपूर्ण कदम उठाते हुए मुख्यमंत्री भजनलाल के नेतृत्व में मुख्यमंत्री विश्वकर्मा पेंशन योजना प्रारंभ की गई है। इस योजना के तहत 60 वर्ष से अधिक आयु के पात्र श्रमिकों को दो हजार रुपये की मासिक पेंशन दी जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में इसरो के द्वारा, जो इसरो भारतीय एजेंसी है, अंतरिक्ष एजेंसी, उसने मौसम उपग्रह इनसैट थ्री डी एस को किस रॉकेट से लॉन्च किया है? इनसैट थ्री डी एस को कौन से रॉकेट से लॉन्च किया था इसरो के द्वारा इसे? आंसर राइट है option D, G S L V F fourteen. भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो ने श्रीहरिकोटा के सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से मौसम उपग्रह इनसैट थ्री डी एस को सफलतापूर्वक प्रक्षेपण किया था। रॉकेट का नाम है G S L V F fourteen. Next, हाल ही में किस देश ने विश्व का पहला लकड़ी का सैटेलाइट लिग्नोसैट प्रोब विकसित किया है? लिग्नोसैट प्रोब जो कि विश्व का पहला लकड़ी का सैटेलाइट है, वुडन सैटेलाइट। आंसर राइट है ऑप्शन डी राइट हो जाएगा। संयुक्त रूप से बनाया गया था इसे नासा और जाक्सा। नासा अमेरिका की स्पेस एजेंसी है और जाक्सा जापान की। नासा और जापान एरोपे एरोस्पेस एक्सप्लोरेशन एजेंसी ने विश्व का पहला लकड़ी का उपग्रह लिग्नोसैट प्रोब लॉन्च किया है by NASA and JAXA. Next.
हाल ही में प्रवासी प्रजाति संरक्षण सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया है? प्रवासी प्रजाति संरक्षण सम्मेलन यानी कि माइग्रेटरी स्पेसीज कंजर्वेशन कॉन्फ्रेंस, इसका आयोजन कहाँ पर किया गया था? इसका आयोजन किया गया था उज्बेकिस्तान में। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में 1000 वर्ष पुराने सोमिन साई महोत्सव की परंपरा किस देश ने समाप्त कर दी है? 1000 वर्ष पुराना यह एक ट्रेडिशन था जिसे कि सोमिन साई महोत्सव के नाम से जाना जाता था, उसे हाल ही में समाप्त किया गया है जापान के द्वारा। ऑप्शन सी राइट है, जापान। नेक्स्ट, सोमिन साई उत्सव जापानी संस्कृति में गहराई से निहित एक प्राचीन परंपरा थी जिसने हाल ही में एक सहस्त्राब्दी लंबी विरासत के बाद अपना अंतिम उत्सव संपन्न किया। सोमिन साई उत्सव, जापान। नेक्स्ट, हाल ही में बीपीसीएल किस भारतीय हवाई अड्डे पर भारत का पहला हरित हाइड्रोजन संयंत्र स्थापित करेगा? बीपीसीएल कौन से हवाई अड्डे पर? आंसर राइट है ऑप्शन ए, कोच्चि एयरपोर्ट। भारतीय refiner Bharat petroleum corporation limited BPCL ने कोच्चि में स्थित कोचीन अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे के अंदर 1000 किलोवाट का हरित हाइड्रोजन संयंत्र का निर्माण और संचालन करने की घोषणा की है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में चर्चा में रहा ओडिसियस का संबंध किस देश से है? ओडिसियस, ओडिसियस का संबंध है यहाँ पर ऑप्शन सी राइट हो जाएगा, यूएसए। यूएसए के ह्यूस्टन स्थित कंपनी इंटुएटिव मशीन्स द्वारा स्पेसएक्स फॉल्कन 9 रॉकेट के ऊपर लॉन्च किया गया निजी अंतरिक्ष यान ओडिसियस ने अंतिम सीमा से पहले अपनी तस्वीर खींची है। ओडिसियस। नेक्स्ट, इंडस एक्स शिखर सम्मेलन का आयोजन कहां पर किया गया है? इंडस एक्स शिखर सम्मेलन समिट, इसका आयोजन किया गया था नई दिल्ली में। इंडस एक्स शिखर सम्मेलन जो कि रक्षा नवाचारों में भारत और संयुक्त राज्य अमेरिका के बीच एक संयुक्त प्रयास, नई दिल्ली में इसका आयोजन किया गया था। इंडस यानी इंडिया और USA, Bharat America defence exploration ecosystem जिसे इंडस के नाम से भी जाना जाता है, इसका आयोजन इस, इस बैठक का आयोजन नई दिल्ली में किया गया था। नेक्स्ट, हाल ही में बहुराष्ट्रीय सैन्य अभ्यास शांति प्रयास जो कि चौथा संस्करण था, इसका आयोजन कहां पर किया गया है? आंसर राइट है ऑप्शन बी, नेपाल। फरवरी 2024 में बहुराष्ट्रीय सैन्य अभ्यास शांति प्रयास फोर नेपाल के काठमांडू के बीरेंद्र शांति ऑपरेशन प्रशिक्षण केंद्र में किया गया था। इसमें भारत, बांग्लादेश, नेपाल, पाकिस्तान, श्रीलंका और थाईलैंड सहित 19 देशों के 1125 सैन्यकर्मियों ने हिस्सा लिया था। शांति प्रयास फोर। नेक्स्ट, हाल ही में एशिया का सबसे बड़ा जनजातीय महोत्सव समक्का सरलम्मा जतारा, एशिया का सबसे बड़ा जनजातीय महोत्सव है समक्का सरलम्मा जतारा, इसका पूरा नाम है। कहाँ पर इसका आयोजन किया गया था? इसका आयोजन किया गया है ऑप्शन सी, तेलंगाना।
फरवरी 24 में तेलंगाना के मुलुगु जिले में मेदाराम गांव में एशिया के सबसे बड़े जनजातीय महोत्सव समक्का सरलम्मा जतारा का आयोजन किया गया था। द्विवार्षिक आदिवासी उत्सव एशिया का सबसे बड़ा जनजातीय त्यौहार 21 से लेकर 24 फरवरी को मनाया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के पहले कौशल भारत केंद्र का उद्घाटन कहाँ किया गया? भारत के पहले कौशल भारत केंद्र का उद्घाटन, ये आंसर राइट इसका है ऑप्शन डी, ओडिशा। केंद्रीय शिक्षा और कौशल विकास एवं उद्यमिता मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने ओडिशा के संबलपुर में भारत के पहले कौशल भारत केंद्र का उद्घाटन किया है। कौशल विकास और उद्यमिता मंत्रालय के सचिव अतुल कुमार तिवारी इस कार्यक्रम के मुख्य अतिथि थे। नेक्स्ट, इल्हाम अलीयेव, इल्हाम अलीयेव किस देश के पांचवी बार राष्ट्रपति चुने गए हैं? इल्हाम अलीयेव, आंसर राइट है ऑप्शन ए, अजरबैजान। अजरबैजान के राष्ट्रपति इल्हाम अलीयेव ने चुनावों में बानवे प्रतिशत वोट हासिल कर लगातार पांचवी बार कार्यकाल अपना हासिल किया है। बासठ वर्षीय अलीयेव पहली बार 2003 में अपने पिता हैदर अलीयेव जो कि वहाँ पर शासन कर रहे थे, उसके बाद से लगातार पांच बार कार्यकाल में जीत हासिल की है Ilham Aliyev, Azerbaijan. Next, digital स्वास्थ्य पर वैश्विक पहल GIDH किसने लॉन्च की है? जो कि ग्लोबल इनिशिएटिव है, जो कि हेल्थ, डिजिटल हेल्थ के ऊपर GIDH इसको लॉन्च किया गया है WHO के द्वारा, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशंस के द्वारा। हाँ, फरवरी 2024 में केंद्रीय स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्री डॉक्टर मनसुख मांडविया ने विश्व स्वास्थ्य संगठन WHO की global initiative on digital health GIDH यानी कि global initiative for on digital health एक सार्वजनिक कार्यक्रम को संबोधित किया था। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में स्वदेशी Android market place Indus app store किसने लॉन्च किया है? Indus app store, Indus app store को लॉन्च किया है फोन पे ने। ऑप्शन सी राइट है, फोन पे। वॉलमार्ट के स्वामित्व वाली भुगतान कंपनी फोनपे ने गूगल प्ले स्टोर और एप्पल ऐप स्टोर को टक्कर देने के लिए एक market plus Indus app store launch किया है। नेक्स्ट, हाल ही में त्रिपक्षीय अभ्यास दोस्ती का सोलहवां संस्करण कहां पर लॉन्च हुआ है? आंसर राइट यहां पर है ऑप्शन बी राइट हो जाएगा, मालदीव।
फरवरी 24 में भारत, मालदीव और श्रीलंका त्रिपक्षीय अभ्यास दोस्ती का सोलह संस्करण मालदीव में आयोजित किया गया था। नेक्स्ट, हाल ही में प्रधानमंत्री पाकिस्तान के प्रधानमंत्री के पद पर कौन चुने गए हैं? पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर, आंसर राइट है ऑप्शन सी शहबाज शरीफ। स्क्रीन पर फोटो देख सकते हैं आप। पाकिस्तान में दो बड़े राजनीतिक समूह जिसमें कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज और पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी ने सत्ता साझा करने का फैसला किया है। शहबाज शरीफ बने हैं प्रधानमंत्री और आसिफ अली जरदारी बने हैं राष्ट्रपति। नेक्स्ट, केंद्रीय मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने राष्ट्रीय उद्यमिता विकास परियोजना का उद्घाटन कहाँ किया है? राष्ट्रीय उद्यमिता विकास परियोजना, इसका उद्घाटन किया गया है, ऑप्शन सी राइट हो जाएगा, ओडिशा। केंद्रीय शिक्षा और कौशल विकास एवं उद्यमिता मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने ओडिशा के संबलपुर में राष्ट्रीय उद्यमिता विकास परियोजना का उद्घाटन किया है। इस पहल के राष्ट्रीय व्यापी दायरे में जोर देते हुए इस पहल को भोपाल, कानपुर, इंदौर, वाराणसी, भरतपुर, शिलोंग, सिलचर, डिब्रूगढ़ और गुवाहाटी जैसे नौ शहरों में भी इसको लॉन्च किया गया है। अगला क्वेश्चन है, भारत जापान का संयुक्त युद्धाभ्यास धर्म गार्जियन कहाँ प्रारंभ किया गया है? धर्म गार्जियन, आंसर राइट है ऑप्शन बी राजस्थान। 25 फरवरी से लेकर 9 मार्च 2024 तक भारतीय सेना और Japan ground self defence force के बीच संयुक्त सैन्य अभ्यास धर्म गार्जियन का पांचवा संस्करण राजस्थान के बीकानेर के महाजन फील्ड फायरिंग रेंज में इसका आयोजन किया गया था, धर्म guardian 2024। Next, mobile world congress 2024 का आयोजन कहाँ किया गया है? मोबाइल वर्ल्ड कांग्रेस 2024 इसका आयोजन किया गया है, ऑप्शन डी राइट है, स्पेन। मोबाइल वर्ल्ड कांग्रेस का वर्ष 2024 का संस्करण स्पेन के बार्सिलोना में इसका आयोजन किया गया था। नेक्स्ट, भारत के हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा दो हाइब्रिड इलेक्ट्रिक कैटामरन जहाज एमवी गुहा और एमवी निषाद राज कहाँ लॉन्च किए गए? एमवी गुहा और एमवी निषाद राज ये कहाँ लॉन्च किए गए हैं? ये लॉन्च किए गए हैं, राइट आंसर है यहाँ पर ऑप्शन बी राइट हो जाएगा, उत्तर प्रदेश। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उत्तर प्रदेश के वाराणसी में भारतीय अंतर्देशीय जलमार्ग प्राधिकरण और कोचीन शिपयार्ड लिमिटेड के द्वारा निर्मित दो हाइब्रिड इलेक्ट्रिक कैटामरन जहाज़ों एमवी गुहा और एमवी निषाद राज को राष्ट्र को समर्पित किया है।
नेक्स्ट, हाल ही में स्पेसएक्स ने अपने 300वें फॉल्कन 9 मिशन के तहत किस देश के उपग्रह मेराह पुती टू को लॉन्च किया है? मेराह पुती टू ये किस देश का उपग्रह है? आंसर राइट है ऑप्शन सी, इंडोनेशिया का उपग्रह है। स्पेसएक्स ने फॉल्कन 9 रॉकेट से फ्लोरिडा के Cape Canaveral Canaveral Space Force Station से इंडोनेशिया के मेराह पुती टू संचार उपग्रह को लॉन्च किया है। यह फॉल्कन 9 रॉकेट का अब तक का तीन सौवां सफल मिशन रहा है। नेक्स्ट, हाल ही में घरेलू मैदान में भारत के लिए सबसे ज़्यादा विकेट लेने वाला का रिकॉर्ड किसने बनाया है? घरेलू मैदान पर सबसे ज़्यादा विकेट लेने का रिकॉर्ड बनाया है भारतीय ऑफ स्पिनर रविचंद्रन अश्विन। भारतीय ऑफ स्पिनर रविचंद्रन अश्विन ने अनिल कुंबले को पछाड़कर भारतीय सरजमी पर खेले गए टेस्ट मैचों में सर्वाधिक विकेट लेने वाले गेंदबाज बनकर क्रिकेट इतिहास में अपना नाम दर्ज कराया। और हाल ही में उन्होंने 500 टेस्ट क्रिकेट एलिट ग्रुप जो है भारत का, उसमें दूसरे खिलाड़ी शामिल हुए हैं। इससे पहले अनिल कुंबले थे जो 500 विकेट ले चुके थे, दूसरे गेंदबाज बने हैं रविचंद्रन अश्विन। नेक्स्ट, प्रारंभिक स्तर पर कैंसर का पता लगाने के लिए सवेरा नामक कार्यक्रम किस राज्य ने लॉन्च किया है? इसको लॉन्च किया है हरियाणा सरकार के द्वारा। हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने गुड़गांव में मेदांता फाउंडेशन और स्वास्थ्य विभाग के सहयोग से विकसित सवेरा कार्यक्रम का उद्घाटन किया, जो महिलाओं में स्तन कैंसर की शीघ्र पहचान और रोकथाम के लिए एक पहल है। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में संयुक्त सैन्य अभ्यास सदा तंसिक 2024 का आयोजन किसके साथ किया गया है? सदा तंसिक सैन्य अभ्यास ये किया गया है सऊदी अरब के साथ। भारत और सऊदी अरब की सेनाओं के बीच पहला संयुक्त सेना अभ्यास सदा तंसिक 2024 चौबीस राजस्थान के बीकानेर में महाजन फील्ड फायरिंग रेंज में इसका आयोजन किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में तैंतालीस वर्ष की उम्र में युगल में ग्रैंड स्लैम जीतने वाले सबसे उम्र दराज खिलाड़ी कौन बने हैं? राइट आंसर है भारत के रोहन बोपन्ना। भारत के रोहन बोपन्ना और ऑस्ट्रेलिया के मैथ्यू एबडन की जोड़ी ने ऑस्ट्रेलियन ओपन टेनिस टूर्नामेंट के पुरुष डबल्स का खिताब जीता है। रोहन बोपन्ना की तैंतालीस वर्ष की उम्र में ग्रैंड स्लैम जीतने वाले सबसे अधिक उम्र के खिलाड़ी बन गए हैं। नेक्स्ट, हाल ही में एक दुर्लभ रेयर गोल्डन टाइगर कहाँ पर देखा गया है? यह देखा गया है, राइट आंसर ऑप्शन सी है, काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान में देखा गया है। तीन वर्ष के अंतराल के बाद गोल्डन मार्फ वाला दुर्लभ एक वयस्क नर बंगाल टाइगर असम के काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान और टाइगर रिजर्व में देखा गया। इस गोल्डन टाइगर रिजर्व, गोल्डन टाइगर की तस्वीर एक पर्यटक गौरव नारायण के द्वारा क्लिक गई थी, की गई थी। नेक्स्ट, हाल ही में ऑरेंज फेस्टिवल 2024 कहाँ आयोजित किया गया? ऑरेंज फेस्टिवल 2024 इसका आयोजन किया गया था नागालैंड में।
नागालैंड के कोहिमा जिले में स्थित रूसोमा के सुरम्य गांव में ऑरेंज फेस्टिवल का चौथा संस्करण आयोजित किया गया। नेक्स्ट, हाल ही में उनहत्तरवें फिल्म फेयर पुरस्कार 2024 में सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार किसे मिला है? सर्वश्रेष्ठ फिल्म का अवार्ड ये मिला है ट्वेल्थ फेल मूवी को। नेक्स्ट, हाल ही में किस देश ने मृत्युदंड के लिए नाइट्रोजन गैस का उपयोग किया गया पहली बार? आंसर राइट है यूएसए। यूएसए में पहली बार मृत्युदंड यानी कि डेथ पेनल्टी देने के लिए नाइट्रोजन गैस का उपयोग किया गया है। केनेथ स्मिथ एक दोषी हत्यारा थे, उसको यूएसए में नाइट्रोजन गैस के द्वारा मृत्युदंड देने वाला पाने वाला पहला व्यक्ति बना है केनेथ स्मिथ। नेक्स्ट, पचहत्तरवें गणतंत्र दिवस समारोह 2024 में कौन सी कौन से मंत्रालय की झांकी को पहला स्थान मिला था? यहाँ पर राज्य स्तर पर तो उड़ीसा को पहले पहला स्थान मिला था, जबकि अगर संस्था या फिर मंत्रालय की बात की जाए तो संस्कृति मंत्रालय ने यहाँ पर जीता है अवार्ड सर्वश्रेष्ठ झांकी का, संस्कृति मंत्रालय, जिसकी थीम रखी गई थी भारत है लोकतंत्र की जननी। नेक्स्ट, पहली बार वैज्ञानिक गणना के बाद सर्वाधिक हिम तेंदुओं की आबादी कहाँ दर्ज की गई है? सबसे ज़्यादा स्नो लेपर्ड कहाँ पर पाए गए हैं इस रिपोर्ट के अनुसार? लद्दाख। केंद्रीय पर्यावरण वन और जलवायु परिवर्तन मंत्री भूपेंद्र यादव ने हाल ही में एक रिपोर्ट जारी की है जिसमें भारत में हिम तेंदुओं की स्थिति की रिपोर्ट जारी की है, जिसमें सर्वाधिक आबादी लद्दाख में चार सौ सतहत्तर संख्या दर्ज की गई है। नेक्स्ट, वर्ष 2023 में विश्व की सबसे ज़्यादा बिकने वाली कार निर्माता कंपनी कौन बनी है? सबसे ज़्यादा कार बिकने वाली कार निर्माता कंपनी बनी है टोयोटो। ऑप्शन ए राइट है। नेक्स्ट, भारतीय सेना में सूबेदार बनने वाली पहली महिला कौन बनी है? भारतीय सेना में सूबेदार बनने वाली पहली महिला बनी है प्रीति रजक। इसकी फोटो देख सकते हैं, प्रीति रजक। नेक्स्ट, पचासवां खजुराहो नृत्य महोत्सव का आयोजन हाल ही में कहाँ पर किया गया है? खजुराहो महोत्सव डांस फेस्टिवल, इसका आयोजन किया गया है मध्य प्रदेश में। पच्चीस बीस से लेकर पच्चीस फरवरी तक मध्य प्रदेश के खजुराहो में खजुराहो नृत्य महोत्सव का आयोजन किया गया था। इस प्रतिष्ठित नृत्य महोत्सव का यह पचासवां संस्करण था। महोत्सव का उद्घाटन प्रदेश के मुख्यमंत्री मोहन यादव के द्वारा किया गया था। ठीक है दोस्तों, तो ये था हमारा घटना चक्र करंट अफेयर मैगजीन का अप्रैल 2024 के संस्करण के टॉप इंपॉर्टेंट हंड्रेड एमसीक्यूज। अगर वीडियो का अच्छा लगा हो तो जरूर वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। चैनल पर नए हो तो पीडीएफ का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लें जहाँ सारे पीडीएफ के लिंक अवेलेबल रहते हैं, इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपको मिलती रहती है। इसके अलावा हमारा पीडीएफ परचेज स्टोर है इंस्टा मोजो पर, वहाँ जाकर किसी भी पीडीएफ को किसी भी समय परचेज करके चैनल को फाइनेंशियल हेल्प भी कर सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही है, मिलते हैं एक नई वीडियो में बहुत जल्द। धन्यवाद।